कुम्बर राशी, 13 और 14 अगस्त की दिन दो बड़ी खुशकबरिया मिलेगी दोस्तो आज का वीडियो कुछ अलग सा होने वाला है आज हम आपको पूरे दो दिन की कुम्बर राशी फल बताने वाले है इन दो दिनों में आपको दो बड़ी खुशकबरिया मिल सकती है दोस्तो यह खुशकबरिया किस तरह के होगी इससे आपको क्या-क्या लाव हो सकते हैं यह सबी बाते जो कि आज की सुड़ों में बताने वाले है तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और इस वीडियो को दोस्तों के संग शेयर करें और हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल ट्रेंडिंग राशुपल को सब्सक्राइब जरू करेगा और भोलेनाजी का शिरुवत चाहते हों तो कमेंड में जाई भोलेनाजी लिगना ना भूलेगा तो चले विरावत गवाई शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते ही कि आपके लिए इन दो दिनों में इंपोर्टन बाते कैसे रहेगी उसके बारे में दोस्तों प्यार, उमीद, सहनभूती, आशावादिता और निश्टर जैसी सकरत्मक भावनाओं को अपनानी के लिए खुद को प्रोस्ताईद करे यह सभी जो सकरत्मक भावनाएं अगर आपके अंदर रहीगी तो आप एक अच्छे मुकाम तक पहुन सकते हैं हर कारे में सपलता भी मिलेगी और सहकारियों से जो की सहयोग भी मिलेगा एक बार एक गुणा आपके अंदर रच बस जाए तो हर हालात में वे खुद ही सकरत्मक तरीके से उबर पाएंगे अटके हुए मामले और घने होंगे वो खर्चे आपके दिमाग पर च्छा जाएंगे आपका उर्जा से भरपूर, जिंदा दिल और गर्म जोसी से भरा व्यावहार आपके आसपास के लोगों को खुश कर देगा आपका जो भी व्यावहार जो भी चल रहा है उससे आपकी प्रॉफिट भी बढ़ सकती है अपने प्रियों को समझने की कोशिश करे, नहीं तो मुश्की में फल जाएंगे नहीं साजीदारी फल रही रहीगी इस राशी के लोगों को अपने आपको समझने की जरूरत है सबी लोग यही गलती ही कि वे खुद को समझने पाते अपने अंदर जो भी इच्छा शक्ती है, जो भी मजबुती जैने मन की परस्तिती है उनको समझीगा, आप कुछ नहीं कर सकते हैं, इसको आप दिमाग से निकालेगा बलकि आप सब कुछ कर सकते हैं, इसको ध्यान में रखते हुई ही कार्य करेगा यदि आपको लगता है कि आप दुनिया की बीड में कहीं खो गए हैं, तो अपने लेव वक्त निकाले और अपने विव्यक्तितों का अकलन करे दिनु उन्माद में घिरा जाने का हैं, क्योंकि आप अपने जीवन साती के साथ प्रेम के चरम का अनबो करेंगे दफ्तर में आपको अपने व्यवहर का खास ध्यान रखना होगा, बेवज़ग का गुसा और आपकी तीखी वाणी सहकर्मियों के साथ मन मोटाव की वज़ग बन सकती हैं दोस्तों गुस्ता कभी भी ना करें और अपनी वाणी को हर वक्त मधुरी बनाए रखें इससे कि आपके रिष्टे बढ़ते रहेंगे, आपको किसी भी कारेक्षेतर में कोई भी प्रॉब्लेम ही आएगी तो भी लोग आपका सहयोग आँख बंद कर करेंगे इस समय आपको अपना पूरा ध्यान अपने काम पर लगाने की जरूरत है साजेदारी में कारोबार करने वाले जातकों को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है कारोबार पर चाई हुई मंदी और साजेदार के साथ मतबेर आपका तनाव बढ़ा सकते है दोस्तों अब बात करते हैं कि आपको किस तर की खुशकबरिया मिल सकती है दोस्ते हैं खुशकबरी जो कि अलग-अलग हो सकते हैं उनमें से सबसे इंपोर्टन जो खुशकबरी है जो लोग गवर्मेंट जॉब में हैं उनका प्रोमोशन हो सकता है या पिर उनकी जो की काम के लिए उनको प्रशन सा मिल सकती हैं, अपने कारेले में उनका मान सम्मान भी हो सकता है यानि कि यह जो खुशकबरी है, गौवर्मेंट जॉब के लिए एक है और दूसरी जो खुशकबरी है, वो व्यावसेक शेतर से जुड़े हुई है यानि कि कई लोग ऐसे हैं जो कि व्यावसेक शेतर में नए हैं, उनको जो कि बड़ी चलंग अपनी व्यावसे में दिख़्ाए देगी यानि कि अच्छा खासा प्रॉफिट, अच्छा खासा ग्रोथ जो कि अपने बिजनेस में उनको देखने को मिल सकता है तो इस तो अब बात करते हैं कि आपके लिए धनराशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में इन दिनों पैसे रूपयों की चिंता सता सकती हैं लेकिन एक घड़ी भी निकल जाएगी आप इस दुवीदा में पड़ सकते ही कि पैसा बचाया जाए या जो सामने जरूत आपड़ी है उसके लिए खर्च कर दिया जाए लेकिन जो भी करना है आपको सोच समझ कर ही करना है आप अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत करने के लिए हर प्रयत्न करते रहेंगे अब आप अपनी आई कार्ट ठीक से प्रबंदन करे आपनी यदि अपना हिसाब किताब ठीक कर लिया है तो समझेए यही आपका सबसे बड़ा हितिशी है इस तरह हो सकता है आपको अपनी आई बढ़ाने का एक नया बढ़िया रास्ता भी सूच जाए दोस्तों अगर हम करियर राशिपल के बात करें तो आप अपने कारेले में तनावपुर्ण माहुल पाएंगे आप अपने आपको शान्त रखे वरने इसके कारण परेशान आ सकती है खुद को शान्त रखेगा कोई भी गुस्सेगरी वाली कोई बाते ना करेगा कोई माहुल बिगरने जैसे वाली बाते ना करेगा आपका सबसे महतोपुर्णा काम यह है कि आप शान्त से ही काम करे और अपने लंबे समय के लक्षों पर ध्यान दे अच्छा होगा कि छोटी-छोटी बातों पर भी ध्यान ना देना आपको रोमास पार्टनर मिलने की पूरी संबवना बन रहे है पिछले दिनों प्यार की खोज में आपको निराशाहत लगी थी पर आशा की किरन फिर से जागी दिखेगी इस मौके को हाथ से ना जाने दे कुछ समय के लिए रिस्ते बनाने की बजाए कुछ बात आगे बढ़ाने की कोशिश करे दोस्तो स्वास्तर अशिपल की बात करे तो आपको अपनी सिहत के प्रतीज साउधान रहना होगा टीवी पर मशीन द्वारा दिखाए गई कसरत पर ध्यान ना दे जितना आप जानते हैं वही करे पोश्टिक भोजन और रोध व्यायम से आप स्वस्तता मंत्र तक पहुंच सकते हैं अपनी जीवेंशलियों को बदले ना की डायेट को तो दोस्तो अब बात करते हैं कि आखिर में आपको कुणसे बातों का ध्यान रखना होगा उसके बारे में आपके परिवार को आपसे बहुत ज़्यादा उम्मीद है जिसके चलते आप खीज मसूस कर सकते हैं उनके उम्मीदों को ऐसे ही बनाए रखे वरना वो तूट जाएगा तो आपके उपर का विश्वस भी उनका उड़ जाएगा आपके घर से जुड़ा निवेश जो के फाइदेवन रहीगा एक मज़ेदार शाम के लिए दोस्त आपको अपने घर पर बुलाएंगे आपका प्रेमी या प्रेमी का बहुत गुसे में नजर आ सकते हैं इसकी वजह उनके घर की स्थिती होगी अगर वो घुसे में हैं तो उन्हें शांत करने की कोशिश करें अपने लक्षों का पिछा करने के लिए उम्दा दिन हैं अपनी शरेरिक उर्जा का स्तर उन्चाई बनाए रखें ताकि आप जी तोड़ मेहनत कर जल्द से जल्द उन्हें हासिल कर सकें इस मामले में आप अपने दोस्तों की मदद भी ले सकते हैं क्योंकि आपने उनकी मदद हर हाल में की हैं और वे भी अब आपकी मदद के लिए हर हाल में हाजिर होंगे यसे आपका उस्तह बढ़ेगा और उद्दिश को पाने में सफलता मिलेगी अपनी शरीर को तंदुरुस्त दुरुस्त करने के लिए आप कई बार सोचेंगे लेकिन बाकी दिनों की तरह भी यह प्ल्यान धरा का धरा ही रह जाएगा अगर आप अपनी जीवन साथी की छोटी छोटी बातों को नजर अंदाज करेंगे तो उन्हें बुरा लग सकता है तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपका राशिफल रहने वाला है वीडियो अगर आपको सक्च में अच्छा लगा तो इसे लाइक करेगा दोस्तों इसन शेयर करेगा और हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल ट्रेंडिंग राशिफल को सब्सक्राइब जरू करेगा तो चलिए दोस्तों मिलते एक नए वीडियो के साथ धन्यवाद